हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush. और दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे ट्वेंटी फर्स्ट दिसंबर यानी आज की ग्रे मार्केट प्रीमियम के बारे में। दोस्तों आज आइनॉक्स इंडिया की लिस्टिंग होती है और लिस्टिंग काफ़ी एक्सपेक्टेशंस के बिलो होती है, तो क्या इसका असर अब आपको वापस से आईपीओस पर और पड़ता हुआ देखने को मिलेगा? क्योंकि आने वाले दिन में आपको तीन आईपीओस बाजार में लिस्ट होते हुए देखने को मिलेंगे एंड डेफिनेटली जो एक्शन है वो कितना यहाँ पर ख़राब हो सकता है, इसी के बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे। आज तीन आईपीओस का अलॉटमेंट भी है, उनके बारे में बात करेंगे। आज तीन आईपीओ की क्लोजिंग भी है, उनके बारे में बात करेंगे। आज से एक नया आईपीओ ओपन हुआ है, उसके बारे में बात करेंगे। तो बहुत एक्शन अभी भी आपको आईपीओ मार्केट में डेफिनेटली नजर आ रहा है, तो वीडियो को देखिएगा पूरा ज़रूर। उससे पहले दोस्तों अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सबसे पहले ज़रूर आप लोग सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो फ्रेंड शुरू करते हैं Happy Forgings से। तो आज Happy Forgings IPO का आखिरी दिन है और आज दोस्तों ये आईपीओ क्लोज हो जाएगा। 808 से 850 रुपए का इसका प्राइस बैंड है। 17 शेयर्स का दोस्तों लॉट साइज रखा गया है। कुल मिला के 1008 करोड़ का ये आईपीओ है, जिसमें से 400 करोड़ का फ्रेश इशू है और बाकी का बचा हुआ ऑफर फॉर सेल है 608 करोड़ के आसपास का। लिस्टिंग होगी बीएसई एनएसई दोनों के ऊपर। जो अभी तक का सब्सक्रिप्शन देखा गया है वो कमाल का है। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ, because 138 times दोस्तों क्यू आई बीज ने इस इशू को भर दिया है, ऑलमोस्ट 27,886 करोड़। अब देखिए एक बहुत इंटरेस्टिंग बात क्या है कि क्यू आई बीज हर इशू के अंदर दमदार पैसा लगा रहे हैं, लेकिन हम कह सकते हैं कि लिस्टिंग अपने आप पे दोस्तों क्वेश्चनेबल है, because listing questionable हो रही है। मुझे लगता है कि देखिए ये काफ़ी ऑपरेटर ड्रिवन भी है, because जिस तरीके से दोस्तों लिस्टिंग पे अभी खेल हो रहा है, ये मुझे लगता है कि, अ, रिटेलर्स से बिकवाया जा रहा है और बिल्कुल ये खरीद लेंगे बाद में, बट ठीक है देखते हैं होता क्या है। बाकी H N I portion almost 56.50 time subscribe हो चुका है, retail 13.61 time subscribe हो चुका है। टोटल मिलाकर 58 टाइम्स यानी ऑलमोस्ट इकतालीस हज़ार करोड़ दोस्तों Happy Forgings IPO में अभी तक आ चुका है, जो I think show करता है स्ट्रेंथ, नो डाउट इतना सब्सक्रिप्शन आपको रिसीव होता हुआ नजर आ रहा है। अगला आईपीओ दोस्तों R B Z jewellers. तो R B Z jewellers IPO जो है वो आज क्लोज होने वाला है। बाकी, अ, 95 से 100 रुपीज़ का इसका प्राइस बैंड है, 150 शेयर्स का लॉट साइज है। कुल मिला के 100 करोड़ का ये आईपीओ है, पूरा का पूरा फ्रेश इशू है। लिस्टिंग बीएसई एनएसई दोनों पर होगी। जो अभी तक का करंट सब्सक्रिप्शन यहाँ पर देखा गया है उसके हिसाब से कुछ खास सब्सक्रिप्शन नहीं आया है क्यू आई बी की तरफ से। ओनली 6.80 टाइम सब्सक्रिप्शन तक रिसीव हुआ है। H N I portion 7.36 time subscribe हुआ है एंड जो रिटेल पोर्शन है वो 21.85 टाइम सब्सक्राइब हुआ है। टोटल मिलाकर 13.68 टाइम दोस्तों ये जो इशू है वो सब्सक्राइब हो चुका है और करीबन 1080 करोड़ के आसपास अभी तक इस इशू के अंदर रिसीव हुए हैं। तो कह सकते हैं कि इस आईपीओ में कुछ खास सब्सक्रिप्शन रिसीव नहीं हो रहा है। अ, देखिए रीज़न हो सकता है आईपीओ का साइज़, रीज़न हो सकता है करंट, अ, मार्केट वॉलेटिलिटी, ये सब सारे I think reasons हैं जो डेफिनेटली यहाँ पर, अ, इस इशू को वो, अ, सब्सक्रिप्शन उतना लेकर नहीं आ रहे हैं। बट let's see होता क्या है लिस्टिंग पर। आज दोस्तों ये आईपीओ क्लोज हो जाएगा।
अगला फ्रेंड्स आईपीओ आता है मुफ्ती मेंस वियर का। सो आज इस आईपीओ का भी आखिरी दिन है और दो रुपये की फेस वैल्यू है, टू सिक्सटी सिक्स से टू एटी रुपीज़ का प्राइस बैंड है, फिफ्टी थ्री शेयर्स का लॉट साइज है, कुल मिला के five forty nine point seven eight crore का आईपीओ है। पूरा का पूरा ऑफर फॉर सेल है, लिस्टिंग होगी बीएसई एनएसई दोनों के ऊपर। बाकी यहाँ पे भी सब्सक्रिप्शन बुरा नहीं है, 75 टाइम्स ऑलमोस्ट दोस्तों क्यूआईबी पोर्शन सब्सक्राइब हो चुका है, यानी अभी तक क्यूआईबीज ने 8,230 करोड़ के आसपास इस इशू के अंदर लगा दिए हैं। H N I portion forty eight point six six time subscribe हो चुका है, जिसमें forty seven point seven four time big H N I and fifty point five two time small H N I and जो रिटेल पोर्शन है वो seventeen point six two time अभी तक सब्सक्राइब हुआ है। टोटल मिलाकर जो इशू है वो दोस्तों forty point six two time अभी तक सब्सक्राइब होने में कामयाब हो गया है। ऑलमोस्ट पंद्रह हज़ार छः सौ बत्तीस करोड़ के आसपास हम कह सकते हैं निकल कर आ चुके हैं। एंड ये शो कर रहा है, देखिए यहाँ पर भी स्ट्रेंथ तो है इस आईपीओ के अंदर, ज़रूर सब्सक्रिप्शन उतना ज़्यादा नहीं है क्योंकि I think market में थोड़ा सा डर अभी बैठा हुआ है, बट जिस तरीके से दोस्तों बाज़ार रिकवरी भी मार रहा है, मुझे लगता है कि आ, बहुत कुछ यहाँ पर हम जो सोच नहीं रहे वैसा हो रहा है, तो यहाँ पर भी एग्जैक्टली वैसा हो सकता है। Let's see कितना सब्सक्रिप्शन टोटल निकल के आता है आज at the end of the day. अगला दोस्तों आईपीओ आता है आज़ाद इंजीनियरिंग का। सो AZAD ENGINEERING IPO का भी आज सेकंड डे है, कल दोस्तों ये इशू क्लोज हो जाएगा 22 दिसंबर को। प्राइस बैंड है करीबन 499 से 524 रुपीज़ पर शेयर का, 28 शेयर्स का लॉट साइज है, कुल मिला के 740 करोड़ का यह आईपीओ है, जिसमें से 240 करोड़ का फ्रेश इशू और बाकी का बचा हुआ ऑफर फॉर सेल 500 करोड़ का। लिस्टिंग होने वाली है बीएसई एनएसई दोनों के ऊपर। यहाँ पे अभी तक का जो सब्सक्रिप्शन है उसमें क्यूआईबीज ने ऑलमोस्ट 40 या परसेंट के आसपास इस इशू को सब्सक्राइब कर दिया, ऑलमोस्ट 59 करोड़ के आसपास लगाए। नॉन इंस्टीट्यूशनल बायर्स ने 18 टाइम्स दोस्तों इस इशू को सब्सक्राइब कर दिया, जिसमें 15.18 times small big H and small H ने 23.75 times, retail category 9.68 times subscribe हो चुकी है, टोटल मिलाकर 8.86 टाइम्स दोस्तों ये जो इशू है वो सब्सक्राइब होने में कामयाब हुआ है। नहीं ठीक ठाक सब्सक्रिप्शन हम कह सकते हैं कि अभी तक रिसीव हुआ है इस आईपीओ के अंदर। बाकी देखते हैं कल का दिन काफ़ी दिलचस्प होगा, because कल कितना पैसा निकल के आता है वो हमको देखने को मिलेगा। इनोवा कैपटैप दोस्तों आज से ये नया मेन बोर्ड आईपीओ ओपन हुआ है और अब इसके बाद कोई भी नाम नहीं है कि कौन सा आईपीओ ओपन होने वाला है। बाकी 21 से 26 दिसंबर यानी आज से 26 दिसंबर तक ही ओपन रहेगा। आज आप पैसा लगा सकते हैं 21 को, कल लगा सकते हैं 22 को, then 23, 24, 25 market holidays है एंड then उसके बाद 26 दिसंबर को आप पैसा लगा सकते हैं इस इशू के अंदर। दस रुपये की इसकी फेस वैल्यू है, 426 से 448 रुपीज़ का प्राइस बैंड है, 33 शेयर्स का लॉट साइज है, 570 करोड़ का ये आईपीओ है, जिसमें से 320 करोड़ का फ्रेश इशू है और बाकी का बचा हुआ 250 करोड़ का ऑफर फॉर सेल है। लिस्टिंग कहाँ पर होगी? बीएसई और एनएसई दोनों पर होने जा रही है। यहाँ पे अभी तक दोस्तों कुछ खास सब्सक्रिप्शन रिसीव नहीं हुआ है। क्यूआईबीज ने ऑलमोस्ट पॉइंट फोर फोर टाइम यानी फोर्टी फोर परसेंट के आसपास लगाया है। बिग एच ने कुछ खास पैसा लगाया नहीं है। Small H N I category almost one point one three time subscribe हो चुकी है, but retail category one point six zero time subscribe हो चुकी है। लेकिन ये issue still one time subscribe हो चुका है, चार सौ अट्ठारह करोड़ के आसपास ऑलरेडी इस आईपीओ को रिसीव हो चुके हैं। तो ये तो दोस्तों था सब्सक्रिप्शन। अब बात करते हैं सबकी ग्रे मार्केट पे।
तो दोस्तों के सी एनर्जी ये एक नया एस एम ई इशू है जो एन पे लिस्ट होगा। फिफ्टी फोर रुपीज़ का प्राइस बैंड है, नौ परसेंट की ग्रे मार्केट है, अट्ठाईस से दो जनवरी के बीच में दोस्तों ये इशू ओपन होने वाला है, यानी ये जो इशू है वो ट्वेंटी एट दिसंबर को ओपन होगा। लेकिन ज़रूर देखिए, हमेशा इसलिए मैं लगातार हर वीडियो में कह रहा हूँ कि ग्रे मार्केट को देख के ना लगाए, ग्रे मार्केट कभी भी पलट सकती है और आपको पता नहीं चलेगा, एग्जैक्टली वो हो रहा है। मेरे हिसाब से दोस्तों अब ऐसे एस एम ई से तो कृपया करके बचिएगा जहाँ पर जो आपको ग्रे मार्केट है वो कम दिख रही है, एटलीस्ट उनसे तो बिल्कुल बच के रहिए, क्योंकि वहाँ पर बहुत ज़्यादा दोस्तों नुकसान की पॉसिबिलिटी इंक्रीज हो जाती है। और अगेन मैं हमेशा कहता हूँ एस एम ईज़ में पैसा लगा रहे हैं तो पूरा समझिए कंपनी को, उसके बाद ही जाकर पैसा लगाइए। अगला है बालाजी वॉल्व कंपोनेंट, एक B S E S M E issue, ये I P O दोस्तों ओपन होगा ट्वेंटी सेवन दिसंबर से। ए के पाइप्स, ये एक दोस्तों B S E S M E issue है, एटी नाइन रुपीज़ का प्राइस बैंड है, फिफ्टीन करोड़ का I P O का साइज़ है। ये I P O छब्बीस दिसंबर से अट्ठाईस दिसंबर के बीच में ओपन होगा। समीर एग्रो एंड एन एस सी, ये N S C S M E, S M E issue पे ओपन होने वाला है, हो, हो चुका है मतलब आज दोस्तों फर्स्ट डे है I P O का, sixty two point six four crore का I P O का साइज़ है। दोस्तों अगला आता है इनोवा कैपटैप, और ग्रे मार्केट देखिए ऑलमोस्ट पैंतालीस परसेंट छियालीस परसेंट चल रही थी, एकदम से बाईस परसेंट आ चुकी है। देखिए मार्केट का प्रेशर अब यहाँ पर फील साफ साफ हो रहा है, because आज हम कह सकते हैं कि लिस्टिंग भी उतनी अच्छी नहीं हुई, बाईस तेईस परसेंट के आसपास अभी करंट ग्रे मार्केट अभी आपको चलती हुई नजर आ रही है। अगला है सुप्रीम पावर इक्विपमेंट, एक N S C S M issue जिसकी ग्रे मार्केट ऑलमोस्ट 77% है। ये इशू दोस्तों ओपन हुआ है इक्कीस दिसंबर यानी आज, और छब्बीस दिसंबर तक ओपन रहेगा। अगला है दोस्तों IPO Indifra NSE SME issue, almost forty two percent भरा है, 14 करोड़ का आईपीओ का साइज है, सिक्सटी फाइव रुपीज़ का प्राइस बैंड है। अगला है ट्राइडेंट टेक्नोलैब, एक NSE SME issue, thirty five rupees का इसका प्राइस बैंड है, ऑलमोस्ट 115% का करंट प्रीमियम चल रहा है और पहले दिन 19 गुना से ज़्यादा सब्सक्राइब भी हो चुका है। बाकी ये इशू दोस्तों 21 से 26 दिसंबर तक ओपन रहेगा। अगला है दोस्तों AZAD ENGINEERING, ग्रे मार्केट में यहाँ पर भी गिरावट है, अस्सी नब्बे परसेंट की जो ग्रे मार्केट थी एटी थ्री परसेंट की, वो पैंसठ परसेंट पे आ चुकी है। तो बीस बीस ग्रे मार्केट अब नीचे ट्रेड करना चालू कर रही है, ऑलमोस्ट दोस्तों थ्री फोर्टी वन यानी सिक्सटी फाइव परसेंट पे करंट ग्रे मार्केट ट्रेड कर रही है। अगला है दोस्तों Shanti Spintex, B S E S M issue, दस परसेंट का भी इसका करंट प्रीमियम चल रहा है। बाकी ठीक है, अब देखते हैं कितना सब्सक्रिप्शन रिसीव हो पाता है, क्योंकि आज आखिरी दिन है, सोलह गुना सब्सक्राइब ऑलरेडी हो चुका है। Happy forgings forty percent grey market चल रही है, बट स्टिल सब्सक्रिप्शन में कोई भी उसका आपको दिक्कत देखने को नहीं मिल रही है, इसलिए पैंसठ गुना के आसपास सब्सक्राइब हो चुका है। देखते हैं टोटल कितना सब्सक्रिप्शन रिसीव हो पाता है। अगला है दोस्तों R B Z jewellers, R B Z jewellers का आईपीओ खत्म होने वाला है आज, और बिल्कुल आप कह सकते हैं कोई ग्रे मार्केट नहीं है, तीस परसेंट गई थी बट अब जीरो हो चुकी है। मुफ्ती जीन्स ग्रे मार्केट में यहाँ पर भी गिरावट है, फोर्टी परसेंट यहाँ पर भी प्रीमियम चल रहा है, बाकी सब्सक्रिप्शन फोर्टी टाइम्स यहाँ पर आ चुका है, तो चालीस चालीस का एक आंकड़ा हम कह सकते हैं यहाँ पर अभी चल रहा है। बाकी इशू का आज आखिरी दिन है। इलेक्ट्रोफोर्स इंडिया, ये एक N S C S M E issue है, ऑलमोस्ट तीन चार गुना सब्सक्राइब हुआ है, कोई ग्रे मार्केट नहीं है। बाकी ये इशू दोस्तों क्लोज हो जाएगा आज, और बाईस तारीख को यानी कल इस आईपीओ का अलॉटमेंट भी आ जाएगा। अगला है सहारा मेरी टाइम, एक B S E S M E issue जिसका अलॉटमेंट है आज और लिस्टिंग होगी छब्बीस तारीख को।
Muthoot Microfin grey market है 6.87 परसेंट और आज दोस्तों मुथूट माइक्रोफिन का अलॉटमेंट आने वाला है, तो अगर आपने इस आईपीओ में लगाया है तो आपको आज अलॉटमेंट पता चल जाएगा। वैसे तो यहाँ पर भी अगर आप देखेंगे तो ग्रे मार्केट छः सात परसेंट चल रही है, अभी कल भी इतनी थी, तो आज यहाँ पर कोई बड़ा फॉल देखने को नहीं मिला, बट इनकी लिस्टिंग देखना काफ़ी दिलचस्प होगा कि कितने ऊपर ये आईपीओ लिस्ट हो पाते हैं। Let's see. अगला है Suraj estate developers, same grey market यहाँ पर भी ऑलमोस्ट सात परसेंट के आसपास की अलॉटमेंट इसका भी आज ही है और देखते हैं कितना यहाँ पर अच्छे पे लिस्टिंग होता है। छब्बीस को लिस्टिंग होगी, ये बात ध्यान रखिएगा। अगला है मोतीसंस ज्वेलर्स, अलॉटमेंट इसका भी आज है, वन थर्टी सिक्स परसेंट ज़रूर प्रीमियम चल रहा है, बट let's see कितने ऊपर दोस्तों ये लिस्ट हो पाते हैं। बाकी अलॉटमेंट आज है मोतीसंस ज्वेलर्स का। आज दोस्तों लिस्टिंग हुई और लिस्टिंग आपको बताता हूँ कितनी इंटरेस्टिंग हुई है एसएमई सेगमेंट पे। देखिए बेंचमार्क कंप्यूटर सॉल्यूशंस की लिस्टिंग होती है 21 परसेंट ऊपर, 22 परसेंट की ग्रे मार्केट चल रही थी। आइनॉक्स इंडिया ग्रे मार्केट चल रही थी 67 परसेंट की, लेकिन लिस्टिंग होती है मात्र 43.89 परसेंट। तो आप देखिए ग्रे मार्केट और लिस्टिंग में कितना बड़ा डिफरेंस है। ज़रूर देखिए आइनॉक्स इंडिया में अगर आया होगा आपका तो आपने पैसा तो अच्छा खासा कमा लिया, लेकिन हाँ एक्सपेक्टेशंस के बिलो हम कह सकते हैं ज़रूर आपका रिजल्ट रहा होगा। अगला दोस्तों था आज Shri O S F M, ये तो बिल्कुल जो था उस पर लिस्ट हो गया, नहीं पार पे लिस्ट हो गया पैंसठ रुपये पे। लेकिन सियाराम रिसाइकलिंग, अब इसकी ग्रे मार्केट आप देखेंगे तो खुद चौंक जाएंगे, 78.26% थी और 19.57% पे दोस्तों लिस्टिंग होती है। तो आप समझ सकते हैं कि किस तरीके का आज आपको मेजर डिफरेंस देखने को मिला और एक मार्केट प्रेशर से इतना सब कुछ चेंज हो गया। तो ये बहुत अजीब सी बात है, बट let's see होता क्या है आने वाले आईपीओस के अंदर। इस वीडियो में तो इतना ही था, बाकी आप लोग बताइएगा कि आपने कौन कौन से आईपीओ में लगाया। Thank you friends for watching this video.